Bollywood में जब भी कोई low budget masterpiece बनती है तो उसका सिर्फ एक ही फेट होता है और वो है flop. Tumbbad, Bhavesh Joshi, no smoking और ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल मिल जाएंगे। और अभी हाल ही में भी एक ऐसी मूवी रिलीज हुई है जिसको वर्ल्ड वाइड बहुत ज्यादा रिकॉग्निशन मिला। इनफैक्ट उसको हॉलीवुड का एक ऐसा स्टूडियो remake करने वाला है जिसने जॉन विक जैसी मूवी को प्रोड्यूस किया है। लेकिन इसका क्या फायदा, जब ये मूवी ओरिजिनली रिलीज हुई थी तब इसके पॉजिटिव रिव्यूज के बावजूद भी ये मूवी सिर्फ अपना बजट ही रिकवर कर पाई। और इसके दूसरी ओर अगर साउथ में कोई low budget masterpiece बनती है तो वहां की ऑडियंस तो उस मूवी को भर के सपोर्ट करती है, लेकिन शॉकिंगली सिर्फ वहां की ऑडियंस ही नहीं, हिंदी बेल्ट की ऑडियंस भी उस मूवी को फुल सपोर्ट करती है। तो यहाँ पे एक सवाल आता है कि आखिर क्यों हिंदी ऑडियंस Bollywood की लो बजट मास्टरपीस को सपोर्ट नहीं कर रही, और अगर बात साउथ की मूवीज की हो तो उसको फुल सपोर्ट करती है। एंड आखिर क्यों kill movie Bollywood की बाकी successful and so called most brutal movie से भी बेटर है, जानते हैं इस video में। तो देखो, मेजर क्वेश्चन यही है कि आखिर Bollywood की ऑडियंस या फिर हिंदी बेल्ट की ऑडियंस Bollywood की अच्छी मूवीज को सपोर्ट नहीं कर रही, और अगर बात सपोर्ट करने की है तो वो साउथ की अच्छी मूवीज और लो बजट मूवीज को काफी सपोर्ट करती है। एंड यहाँ मैं साउथ की मूवीज को सपोर्ट करने के खिलाफ नहीं हूँ, इनफैक्ट साउथ अच्छी मूवीज बना रहा है और अच्छी मूवीज को सपोर्ट करना चाहिए। लेकिन अगर बात सिर्फ अच्छी मूवीज की करें तो अच्छी मूवीज तो Bollywood भी बना रहा है। इसी साल Bollywood में kill, चंदू चैंपियन और Maidaan जैसी मूवीज भी आई, लेकिन उन मूवीज को खासा सपोर्ट नहीं मिला। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि ये Bollywood ऑडियंस का दोगलापन है? एक तरफ तो वो कहते रहते हैं कि Bollywood में अच्छी मूवीज नहीं बनती और जब अच्छी मूवीज बनती है तब उनको वो सपोर्ट ही नहीं करते, लेकिन यहाँ पे कंप्लीटली ऑडियंस को भी गलत ठहराना सही नहीं होगा। एंड रही बात की हिंदी बेल्ट की ऑडियंस Bollywood की अच्छी मूवीज को सपोर्ट क्यों नहीं कर रही, तो उसके मल्टीपल रीजंस है। और उन मल्टीपल रीजंस में से पहला रीजन है Bollywood की बैड इमेज, जो कि हर साल इजीली क्रिएट हो जाती है, चाहे वो एक्टर्स की कंट्रोवर्सीज की वजह से हो या फिर हद से ज्यादा remake, या फिर मैं ये कहूँ हद से ज्यादा वाहियात remake. उसके अलावा जो भी करंटली Bollywood की बैड रेपुटेशन है उसका रीजन मैक्सिमम लोगों को पता ही है। एंड उस बैड रेपुटेशन की वजह से जो अच्छी मूवीज आ रही है उस पर भी एक नेगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है। इसके दूसरी ओर अगर हम साउथ इंडस्ट्री की बात करें तो उनकी रेपुटेशन बहुत ही ज्यादा अच्छी है। वहाँ की रेपुटेशन ऐसी है कि वहाँ के एक्टर अपने हर फैन को इज्जत के साथ ट्रीट करते हैं, उनके साथ कभी बदतमीजी नहीं करते। और ना ही हमने ऐसी कोई क्लिप सोशल मीडिया पे सर्कुलेट होती हुई देखी है जहाँ पे कोई साउथ का एक्टर अपने फैंस के साथ बदतमीजी कर रहा हो। लेकिन उसके दूसरी ओर हम Bollywood एक्टर्स की वैसी क्लिप हर रोज देखते हैं जहां पे अपने फैंस के साथ बदतमीजी कर रहे होते हैं। एक तरफ जहां Bollywood अपनी दिखावटी चीजों पे ज्यादा बिलीव करता है, वहीं पे साउथ इंडस्ट्री ग्राउंडेड रह के अपने कंटेंट पे ज्यादा फोकस करता है। एंड यही एक रीजन है जिसकी वजह से नॉर्मल ऑडियंस साउथ की तरफ खींची जा रही है। जैसा कि मैंने शुरू में ही बताया, इस साल तीन अच्छी मूवीज आई थी, वो थी kill, Maidaan and Chandu champion, लेकिन उनको वो खासा रिस्पॉन्स नहीं मिला जो कि शायद वो मूवीज डिजर्व करती थी। और ये पहली बार नहीं हुआ, पास्ट में भी ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल तुम्हें मिल जाएंगे, जैसे कि tumbbad, भावेश जोशी, मर्द को दर्द नहीं होता, जग्गा जासूस, ब्योमकेश बख्शी, ये सारी ऐसी मूवीज थी जिनको उस टाइम पे तो सपोर्ट नहीं मिला, लेकिन अभी करंटली इन मूवीज को मास्टरपीस का टैग दे दिया गया। और एक सबसे ज्यादा ओवररेटेड थिंग जो कि मुझे लगता है वो अंडररेटेड का टैग। हाँ, इन सभी मूवीज को मास्टरपीस का टैग तो दे दिया गया है, लेकिन अंडररेटेड का टैग भी दे दिया गया है। मतलब ऑडियंस मूवीज को टाइम पे सपोर्ट नहीं करती, लेकिन बाद में वो मूवीज को देखती है और वो मूवीज पसंद आ जाती है तो उनको मास्टरपीस, अंडररेटेड, पता नहीं क्या क्या कहते हैं। और अगर मैं तुम्हें साउथ का एग्जांपल दूं तो वहां की ऑडियंस low budget masterpiece को काफी सपोर्ट करती है। Maharaja, Aavesham, triple seven Charlie, Kantara, Hanuman, ये कुछ एग्जाम्पल है। ये कुछ ऐसी मूवीज है जो कि सिर्फ अपने कंटेंट के दम पे इतनी सक्सेसफुल रही और इसको सक्सेसफुल बनाने में वहां की रीजनल ऑडियंस का एक बहुत ही बड़ा हाथ है। अब ये चीज मैं तुम पे छोड़ता हूँ कि वहां की लो बजट मूवीज बिना किसी प्रमोशन के भी अच्छा खासा पैसा कमा रही है, उसका रीजन क्या है? क्या वो उसका रीजन साउथ की गुडविल है या फिर वहां की ऑडियंस बहुत ज्यादा मैच्योर है जो कि सिर्फ अच्छा कंटेंट ही देखना चाहती है? और इसके दूसरी ओर Bollywood की लो बजट मूवीज जिनमें कोई बड़ी स्टार कास्ट नहीं है, वो सिर्फ फ्लॉप पे फ्लॉप क्यों हो रही है? क्या सिर्फ इसका एक ही रीजन Bollywood की बैड रेपुटेशन है या फिर यहाँ की ऑडियंस ही दोगली है? अपने ओपिनियन मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, मैं रियली पढ़ना चाहूंगा। kill movie का टोटल बजट 15 से 20 करोड़ था, लेकिन वो मूवी गिरते पड़ते सिर्फ अपना बजट ही रिकवर कर पाई। लेकिन एक मूवी अच्छी है या फिर बुरी, उसको कंप्लीटली डिसाइड बॉक्स ऑफिस नहीं करता। And kill movie definitely India की बेस्ट एक्शन मूवी का टाइटल डिजर्व करती है, और वो क्यों आगे जानते हैं। एनिमल मूवी जिसको इंडिया की अब तक की मोस्ट वॉयलेंट फिल्म बताया जा रहा है, लेकिन अगर उसमें ब्रूटल वॉयलेंस की बात करें तो उसमें बस दो तीन ही सीन मिल जाएंगे। लेकिन अगर kill movie के स्टार्टिंग के 10 से 15 मिनट को हटा दिया जाए तो वो पूरी की पूरी मूवी सिर्फ वॉयलेंस से भरी हुई है। अब यहाँ पे ऐसा नहीं है कि जो पहले एक्शन मूवी रिलीज हुई थी वो खराब है, लेकिन किल इन सबसे बेटर है। एंड दो चीज जो कि kill movie को बाकी एक्शन मूवी से बेटर बनाती है। kill movie जिसका एक्शन नो डाउट बहुत ही ब्रूटल है, लेकिन सिर्फ इसका एक्शन ब्रूटल नहीं है, इसका एक्शन बहुत ज्यादा रियलिस्टिक भी है। जैसे जैसे मूवी की स्टोरी आगे बढ़ती जाती है इसका एक्शन और भी ज्यादा ब्रूटल हो जाता है, लेकिन ब्रूटलिटी के साथ साथ जब इमोशंस ऐड होते हैं तो इसके वेल कोरियोग्राफ्ड रियलिस्टिक एक्शन बहुत ही ज्यादा इंपैक्टफुल लगते हैं। और इसके दूसरी ओर अगर तुम Bollywood की बाकी किसी एक्शन मूवी को देखोगे तो उन मूवीज में जो हीरो बहुत ही ज्यादा पावरफुल दिखाया जाता है तो उसका कोई अच्छे से एक्सप्लेनेशन नहीं दिया जाता। एग्जाम्पल ले तो एनिमल मूवी का एग्जाम्पल लेते हैं। रणविजय जो कि गुंडों को बहुत ही बुरी तरीके से मार रहा है, एक साथ दर्जनों गुंडों से एक साथ लड़ रहा है, और इस चीज का एक्सप्लेनेशन यही दिया गया है कि उसके बाप को गोली लगी, उसको गुस्सा आया, बंदा रिवेंज टूर पे है। लेकिन अगर kill movie की बात करें तो उसका मेन प्रोटैगनिस्ट एक आर्मी कमांडो है, लाइक उसको इनफैक्ट उसी चीज की ट्रेनिंग दी गई है, तो वो जब लोगों को ब्रूटली मार रहा है, एक साथ मल्टीपल लोगों से लड़ रहा है, वो चीज जस्टिफाई भी लगती है क्योंकि वो एक मिलिट्री कमांडो है। लेकिन Bollywood की बाकी एक्शन मूवीज में जो एक लॉजिकल की पॉइंट होता है यही मिसिंग होता है। लॉजिक के नाम में हमें ये बताया जाता है कि वो हीरो है, वो कुछ भी कर सकता है। kill movie की स्टोरी बहुत ही सिंपल है। एक ट्रेन में दो एनएसजी कमांडो होते हैं और उन दो कमांडो में से एक कमांडो की पसंदीदा औरत उसी ट्रेन में होती है, और फिर उस ट्रेन में कुछ लोग आते हैं बस डकैती करने के मकसद से। आप बस उस एनएसजी कमांडो का एक ही काम है कि वो अपनी पसंदीदा औरत को भी बचाए और इसके साथ साथ ट्रेन के पैसेंजर्स को भी बचाए।
ना, कितनी सिंपल सी स्टोरी थी, लेकिन इसी सिंपल स्टोरी को मोर इंपैक्टफुल बनाने के लिए उन्होंने क्या किया पता है? उन्होंने डिटेलिंग पे बहुत ही ज्यादा ध्यान दिया। हर छोटी से छोटी डिटेलिंग, चाहे वो स्टोरी से रिलेटेड हो या फिर एक्शन से रिलेटेड हो, उन लोगों ने उस पर ध्यान दिया। और इसके अलावा इमोशंस जो कि मूवी में डाला गया है, जब भी हीरो की साइड से किसी की डेथ होती है तो हीरो बहुत ज्यादा वनरेबल हो जाता है, लेकिन इसके साथ साथ जब भी विलन की साइड से किसी की डेथ होती है वो भी इतने ही वनरेबल होते हैं। यूजुअली हम Bollywood की टिपिकल मूवी में देखते हैं कि विलन को किसी की भी परवाह नहीं होती, अगर उसके साइड के लोंडे मर रहे हैं तो मरने दो, लेकिन ऐसा इस मूवी में नहीं है। दोनों साइड की डेथ का इक्वली फर्क पड़ता है दोनों पार्टीज को, और इन्हीं इमोशंस को डाल के एक सिंपल सी स्टोरी को बहुत ही ज्यादा इंपैक्टफुल बनाया गया है। और इसी इंपैक्टफुल स्टोरी नरेशन की वजह से हॉलीवुड के फिल्म मेकर्स भी इस मूवी से इंप्रेस्ड है और वो इस मूवी को हॉलीवुड में भी रीमेक करना चाहते हैं। लेकिन टू बी ऑनेस्ट मैं नहीं चाहता कि इस मूवी का हॉलीवुड में रीमेक हो। देखो, मैं चाहता हूं कि जब kill movie ओटीटी पे आए तो ये फाड़ के रख दे, और इनफैक्ट ऐसा हुआ है। जो अच्छी कंटेंट ओरिएंटेड मूवीज होती है फिर जो low budget movies होती है उन्हें लोग ओटीटी पे ही देखना ज्यादा पसंद करते हैं। और जब ये मूवी ओटीटी पे बूम करेगी with Indian actors and Indian crew, तब बाहर की फॉरेन ऑडियंस को भी इस मूवी के बारे में पता चलेगा। तब मैं चाहता हूँ कि फॉरेन ऑडियंस भी ओरिजिनल मूवी को पहले देख ले, क्योंकि जब भी ये मूवी हॉलीवुड में रीमेक होगी तब हम डैम श्योर हॉलीवुड वाले इस मूवी की स्केल को एक लेवल अप तो करने ही वाले हैं। तब मैं चाहता हूँ कि फॉरेन ऑडियंस पहले ओरिजिनल kill movie को देख ले, ताकि जो appreciation world wide triple R को मिला वही एप्रिसिएशन kill movie को भी मिले। क्योंकि अगर kill movie का रीमेक बनता है तो हो सकता है कि सारी एप्रिसिएशन और अटेंशन उसी रीमेक वाली मूवी को मिले, क्योंकि ये चीज नई नहीं है कि ओरिजिनल मूवी के बदले रीमेक को ज्यादा एप्रिसिएशन मिले। जैसा कि मैंने पहले ही बताया, अगर हॉलीवुड इसका रीमेक करेगा तो उसके स्केल को एक लेवल अप तो जरूर करेगा, और अगर एक बार रीमेक वाली अपग्रेडेड किल रिलीज होगी तो ओरिजिनल किल को कोई पूछेगा भी नहीं। तो अभी बहुत सारे लोग इसके सीक्वल की भी डिमांड कर रहे हैं। तो देखो, जिस हिसाब का रिस्पॉन्स तुमने इसको थिएटर में दिया है उसका सीक्वल बनना तो बहुत ज्यादा मुश्किल है, लेकिन अगर एक बार ये मूवी ओटीटी पे रिलीज हो गई और उसको ओटीटी पे उस लेवल का सपोर्ट मिला जो कि इसको थिएटर में नहीं मिला, तो इसका रीमेक बन सकता है। और क्या पता इसका पार्ट टू शायद ओटीटी के लिए रिलीज किया जाए। इसके बारे में तुम्हारा क्या ओपिनियन है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और अगर तुम मेरे किसी एक पॉइंट से डिसएग्री करते हो और तुम्हारा कोई अपना अलग ओपिनियन है वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, मैं लिटरली पढ़ना चाहूंगा। और इसके अलावा अगर तुमने वीडियो यहाँ तक देख ली है इसका मतलब तुम्हें वीडियो पसंद आ गई है। अगर तो वीडियो पसंद आ गई है तो एक लाइक करके जरूर जाना। और अगर तुम चैनल पर नए हो तो तुम्हारे लिए चैनल पे बहुत सारी वीडियोस है, तो जाके सारी की सारी वीडियो को देख डालो। और अगर तुम्हें कंटेंट पसंद आ रहा है तब जाके सब्सक्राइब कर लेना। और इसके अलावा स्क्रीन पे तुम्हें मेरी दो फेवरेट वीडियोस दिख रही होगी, उनको भी एक बार चेक जरूर कर लेना। मैं मिलता हूँ तुम लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।